नमस्ते दोस्तों जाइका वितंजली में आपका स्वागत है आज मैं लेकर आए हूँ प्यार टमाटर और लासुन का पॉडर बनाने की रेसिपी हम इसे बना कर ये टाइट डब्बे में रखकर साल भर यूज कर सकते हैं हम इन पॉडरों का यूज बहुत सारे रेसिपी हो और प्रीमिक्स बनाने में कर सकते हैं अगर आपके पास समय की कमी हो और मसालेदार ग्रेवी वाली सबजी बनानी हो तो इन पॉडरों का यूज कर आप टेस्टी सबजी बना सकते हैं प्रोडर बनाने के लिए हम प्याज का छिलका उतार कर अच्छे धंग से धो लेंगे और टमाटर को भी हम अच्छे धंग से धो कर सुखा लेंगे लसन का कलिया निकाल लेंगे उपर कपाट छिलका हटा लेंगे और अधरक का छिलका उतार कर उसे धो कर लेंगे हम लासन को पीशने के लिए मिक्सी का जार लेंगे अगर आप लासन का छिलका उतारना चाहते हैं तो अप उतार कर भी इसका यूज कर सकते हैं अगर नहीं उतारना चाहते हैं तो छिलका सही तब मिक्सी के जार में इसे डाल कर पीश ले मिक्सी के जार में दो तीन चम्मच आप पानी डाल के लसन को फाइन पेश्ट बना लें और हम प्याज को भी बारिक बारिक काट लेंगे कि जिससे जितना बारिक प्याज काटेंगे उतना जल्दी हमारा सुखेगा और उसे हाथ से अब हर एक लेयर उसे हटा दें जिससे असानी से प्याज हमारा सुख जाए लेसन का देखिए कितना फाइन पेश्ट बनके तयार है टमाटर को जितना पतला हो सके उतने पतले टुग्रों में काटिए जिससे हमारा टमाटर अच्छे ढंग से जल्दी सुख पाएंगे अध्रक को हमें ग्रेटर की तहाइता से ग्रेट कर लेना है हमें सुखाने के लिए धूप में या तो आप प्लास्टिक का कोई सीट या तो कोई कपड़े पे आप फै टमाटर को एक एक करके फैला दिजिए और प्याज को हमें अच्छे ढंग से हाथ से मसल मसल कर हर एक लेयर उसे खोल कर सुखा देना है अब देख सकते हैं हमने किते अच्छे ढंग से फैलाया है और अध्रक को हम च्छा में ही प्लेट में रखके उसे अच्छे ढंग से सुखा लेंगे लहसन का हम लोग जैसे हम लोग वरियां बनाते हैं वैसे वैसे हाथ से छोटे छोटे वरियां बनाकर उसे तयार कर लेंगे और उसे धूप में रग देंगे हमारी सारी समगरी सुख का तयार है इसे सुखने में हमें दो दिन लगे अगर आपके आँग कम धूप है तो आपको तीन दिन या चार दिन लग सकते हैं लेकिन हमारा प्याज देखिए दो दिन में कितने अच्छे धंग से सुख चुके हैं आए तो लाइक कीजिए हमारे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए वेल आइकन का वटन प्रेस कर दे अब देख सकते हमारे टमाटर कितने अच्छे ढंग से सुख चुके हैं अधरक भी हमारा सुख कर रेडी हो च सब्सक्राइब के लिए हम मिक्सी का जार लेंगे और उसमें हम अपनी लासन की वड़ियां डाल कर अच्छे ढंग से पीश लेंगे और इसे हम च्छन्नी की सहाइटा से इसे च्छान लेंगे जो च्छन्नी के बाद जो यह मोटे रे से निकले उसे हटा देंगे और इसी मिक्सी के जार में डाल कर इसका फाइन पॉडर बना लेंगे और इसे हम च्छन्नी की सहाइटा से च्छान लेंगे और इसमें जो मोटा पाट निकले च्छनने के बाद उसे हम हटा देंगे देख सकते हैं हमारा टमाटर कितने अच्छे ढंक से पीस कर रेडी हो चुका है और हम अपनी प्याज को भी इसी तरह मिक्सी के जार में डाल कर इसे भी हम पीस लेंगे और इसे हम च्छान लेंगे और अध्रक का जो मोटा पाट है उसे आप चाई में डाल कर भी यूज कर सकते हैं इन सब पौडरों को आप एयर टाइड डबे में पैक करके एक साल तक यूज कर सकते हैं